My YouTube channel light of GS में आपका स्वागत है। आज मैं एडुटेरिया का सेट प्रैक्टिस टूल लेकर आया हूँ, जो आपको एडुटेरिया का न्यू बुक अंतिम प्रहार के नाम से आया है। उस बुक का सेट प्रैक्टिस टू आज देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के नगर प्राय दो भागों में बटे होते थे, लेकिन निम्नलिखित में से कौन सा स्थल नगर तीन भागों में विभक्त था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, धौलावीरा आपको तीन भागों में विभक्त था। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। Next question, question number two देखेंगे। वर्तमान सारनाथ वाराणसी उत्तर प्रदेश नामक स्थल स्थान बुद्धकाल छठी शताब्दी ईसा पूर्व में किन नाम से जाना जाता था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ऋषिपत्तनम के नाम से जाना जाता था। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित शब्दों पर विचार कीजिए। तो शब्द पर विचार करना है तो इसका देखना है, ए में है युक्त, दो में है प्रादेशिक, थ्री में है अग्रहारिक और डी में है रज्जुक। उपरोक्त में से कौन सा शब्द या शब्दों के संबंध में मौर्य प्रशासन से था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, केवल एक, बी और डी था। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे। रिक्त स्थान की पूर्ति विकल्प में दिए गए उचित शब्द के आधार पर कीजिए। गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्राओं को खाली जगह के नाम से जाना जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, दीनार के नाम से जाना जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। Next question, question number five देखेंगे। सूची वन में मंदिर है, सूची टू में अवस्थिति है। तो इसमें आपको सुलेमित करना है, तो इसमें हम तो सुमेलित करना है। तो एक का है अरसावली सूर्य मंदिर कहाँ है? तो अरसावली सूर्य मंदिर आपको थ्री होगा, आंध्र प्रदेश में है। बी में है लिंगराज मंदिर कहाँ है? तो लिंगराज मंदिर हो जाएगा वन, उड़ीसा में है। सी में है सोनगिरी जैन मंदिर, तो सोनगिरी जैन मंदिर कहाँ है? तो आपको चार हो जाएगा, मध्य प्रदेश में है। डी में है विरूपाक्ष मंदिर, तो विरूपाक्ष मंदिर कहाँ है? तो इसका दो होगा, कर्नाटक। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको आपको सी हो जाएगा। एक का तीन, बी का वन, सी का चार, डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे। कश्मीर के इतिहास से संबंधित पुस्तक राजतरंगिणी किस शासक के संरक्षण में लिखा गया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, राजा जय सिंह के संरक्षण में लिखा गया था। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में महाजनपद युग में मथुरा किस महाजनपद की राजधानी था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, सूरसेन की राजधानी था। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर एट है, सिकंदर के आक्रमण 326 से 25 ईसा पूर्व के समय मगध पर किसका शासन विद्यमान था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, घनानंद का। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित शासकों पर विचार कीजिए। ए में कुतुबुद्दीन ऐबक, दो में इल्तुतमिश, थ्री में है अलाउद्दीन खिलजी, फोर में है फिरोज शाह तुगलक, फाइव में है मोहम्मद बिन तुगलक। उपरोक्त में से किन शासकों का योगदान कुतुब मीनार के निर्माण में था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आपको कुतुबुद्दीन ऐबक का, इल्तुतमिश का और मोहम्मद बिन तुगलक का आपको कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान था। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे। विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासकों में से एक कृष्णदेवराय के दरबार में अष्टदिग्गज कौन थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तेलुगु भाषा के आठ प्रमुख विद्वान थे। कृष्णदेवराय के शासनकाल आपको 1509 से 29 है। उनकी प्रसिद्ध पुस्तक अमुक्तमाल्यद है, जो संस्कृत में जम्बावती कल्याण नामक ग्रंथ को भी लिखा था। इस प्रकार आपको राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखेंगे। बीजापुर कर्नाटक में स्थित गोल गुंबद क्या है? इसका राइट आंसर का ऑप्शन ए, मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है। बीजापुर कर्नाटक में स्थित गोल गुंबद क्या है? तो मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे, दिल्ली स्थित किला ए कुन्हा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, शेरशाह ने करवाया था। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखेंगे, विशिष्ट द्वैतवाद का प्रतिपादन किया गया था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, रामानुजाचार्य द्वारा किया गया था। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौदह चौदह है, कथन ए और कारण आर का विचार करें तथा नीचे दिए गए विकल्प के आधार पर सही उत्तर का चयन करें। कथन ए में है, वर्ष 1928 में भारत के विभिन्न क्षेत्रों में साइमन कमीशन का विरोध आयोजित किया गया था। कारण आर में है, साइमन कमीशन में एक भी भारतीय सदस्य शामिल नहीं था। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में साइमन कमीशन का विरोध करने का प्रस्ताव पारित किया गया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, मद्रास अधिवेशन 1927 में। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, मुसलमान यदि खुश हैं और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्ति का बेहतर बचाव होगा, यह कथन किसका है? इसका राइट आंसर होगा option A, W W Hunter का है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्रह देखेंगे, निम्नलिखित में से किस महिला को भारतीय क्रांति की जननी कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा option C, madam Bhikaji Rustom Cama को कहा जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में है गदर पार्टी की स्थापना वर्ष 1915 में प्रथम विश्व युद्ध के दौरान की गई थी। दो में गदर पार्टी हिंदुस्तानी गदर नाम का एक पत्र भी निकालती थी जो उर्दू, गुजराती और पंजाबी भाषा में प्रकाशित होता था। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखेंगे। सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में समाचार पत्र है और सूची टू में संपादक हैं। तो इसमें आपको मिलान करना है। तो इसमें देखेंगे हम, ए में है बंगाली, तो ए में आपको ए में है बंगाली, तो बंगाली का हो जाएगा आपको सुरेंद्र नाथ बनर्जी थ्री हो जाएगा। बी में है सुधारक, तो सुधारक का हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले पाँच। सी में है केसरी, केसरी का हो जाएगा आपको तीन, बाल गंगाधर तिलक। डी में होगा हिंदुस्तानी, तो हिंदुस्तानी को गंगा प्रसाद वर्मा वन हो जाएगा। और ई में द हिंदू, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो, जे सुब्रमण्यम अय्यर। इस प्रकार आपका राइट आंसर मिलाएंगे तो एक का तीन, बी का पाँच, चार और सी का चार, डी का एक और सी का अथी ई का दो होगा। तो इसको हम मिलाने पर देखेंगे राइट आंसर आपका ए होगा। एक का तीन, बी का पाँच, सी का चार, डी का वन, ई का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, विस्कॉट पॉमस्टन थे। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। दो में है रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। थ्री में लॉर्ड कैनिंग भारत के प्रथम वायसराय थे। फोर में है लॉर्ड माउंटबेटन स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे। उपरोक्त में से कुल कितने कथन सही हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, दो कथन सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बाईस देखेंगे। मुगल सम्राट द्वारा अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी आधिकारिकता किस तिथि को प्रदान की गई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को प्रदान की गई थी। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखेंगे, रिक्त स्थान की पूर्ति विकल्प में दिए गए उचित तथ्य के आधार पर कीजिए। भारत में पुर्तगाली सबसे पहले चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आए तथा सबसे अंत में वे वापस गए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस देखेंगे।
विधवा पुनर्विवाह अधिनियम पारित किए जाते समय भारत का गवर्नर जनरल वायसराय कौन थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, लॉर्ड कैनिंग थे। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम यूरोपियन व्यक्ति था जिसने भूक्षेत्र अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय राजाओं के झगड़ों में भाग लेने की नीति आरंभ की थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, डुप्ले। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन जो सन अठारह सौ पचासी ईस्वी में बम्बे में संपन्न हुआ था, उसमें भाग लेने वाले प्रतिनिधियों की संख्या है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बहत्तर है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बंगाल में जमींदारी व्यवस्था को लागू किया। दो में लॉर्ड मेयो के समय भारत में पहली बार जनगणना करवाई गई थी। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको सी, एक और दो दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के समय अंग्रेजों ने आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, इलाहाबाद में बनाया था। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। अठारह सत्तावन के विद्रोह को औपनिवेशिक शासन के लिए एक प्रबल चुनौती थी और कैनिंग के विद्रोह से निपटने के लिए इलाहाबाद प्रयाग, वर्तमान में प्रयागराज में आपातकालीन मुख्यालय बनाया था। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस देखेंगे। भारत विभाजन उन्नीस सौ सैंतालीस के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जे बी कृपलानी थे। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस देखेंगे। निम्नलिखित में से किसने सुबह आज़ादी नामक कविता लिखी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, फैज अहमद फैज ने। उर्दू कवि फैज अहमद फैज ने सुबह आज़ादी नामक कविता लिखी है। वे भारतीय उपमहाद्वीप के प्रसिद्ध शायर थे। उनका जन्म उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में सियालकोट, वर्तमान पाकिस्तान में हुआ था। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इकतीस देखेंगे, ऊंचाई की जगह पर पानी 100 डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे के तापमान पर क्यों उबलता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वायुमंडलीय दबाव कम हो जाता है, इसके कारण उबलता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखेंगे, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में उपस्थित कमियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है वे अपनी आवर्त सारणी में हाइड्रोजन को सही अर्थ नहीं दे पाए। दो में है तत्वों के समस्थानिक उनकी सारणी के आवर्त नियम के लिए चुनौती थे। थ्री में उनकी सारणी में एक तत्व से दूसरे तत्व की ओर आगे बढ़ने पर परमाणु द्रव्यमान नियमित रूप से नहीं बढ़ते। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसका राइट आंसर होगा आपको ऑप्शन डी, एक, दो और तीन आपका सही होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, डॉपलर प्रभाव के उपयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है सेना, औषधि विज्ञान जैसे विविध क्षेत्रों में पिंडों का वेग मापने के लिए किया जाता है। दो में है मॉनिटरिंग स्टेशन पर पिंड द्वारा परावर्तित तरंगें प्राप्त करके इनकी आवृत्ति ज्ञात करने में किया जाता है। थ्री में तारों का वेग मापने के लिए किया जाता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? इसका रत सत्य है पूछा है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, आपको वन और टू और थ्री सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखेंगे, थर्मस फ्लक्स में लंबे समय तक तरल गर्म या ठंडा रहता है क्योंकि ऊष्मा की कोई हानि अथवा प्राप्ति नहीं होती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, ए संचालन द्वारा, बी संवहन और विकिरण द्वारा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में है न्यूटन के अनुसार विश्व के सभी पिंडों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल लगता है। दो में गुरुत्वाकर्षण बल एक प्रबल बल है। थ्री में गुरुत्वाकर्षण बल आकर्षण तथा प्रतिकर्षण दोनों प्रकार का होता है। उपयुक्त में से कौन सा कथन असत्य है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल वन, केवल टू और थ्री सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? ए में प्लास्टिकता का गुण ग्रहण करने के बाद वस्तु अपनी मूल अवस्था प्राप्त नहीं कर सकता है। दूसरा है प्रत्यास्था वस्तु का वह गुण है जिसके कारण वह प्रत्यारोपित बल हटाने पर अपनी प्रारंभिक आकृति एवं आकार पुनः प्राप्त कर लेता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। राइट आंसर है ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया क्रियाओं में स्थित ऊर्जा संग्रहित रहती है? ए में तीर को धनुष की डोरी पर रखकर खींचने में संचित ऊर्जा, दो में किसी खिलौना वाली कार में चाबी भरने पर उसकी कमानी से संचित ऊर्जा, थ्री में स्प्रिंग को खींचने पर इसमें उपार्जित ऊर्जा, फोर में बहती हुई हवा में निहित ऊर्जा। इसका राइट आंसर होगा आपको ऑप्शन सी, एक, दो और तीन सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, गर्म करने पर अन्य द्रवों की तुलना में अल्कोहल का प्रसार सबसे अधिक होता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस देखेंगे, अवसान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। आसवन मिश्रित, सॉरी क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, आसवन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में आसवन मिश्रित द्रव के अवयवों को पृथक करने की विधि है। दूसरा है यह पृथक्करण की रासायनिक विधि है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल दो आपका सत्य नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चालीस देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रोटॉन की संख्या। निम्नलिखित में कौन किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता है? तो ये होगा प्रोटॉन की संख्या। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा।
क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखेंगे, अम्ल वर्षा किनके द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण के कारण होता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नाइट्रोजन ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, क्लोरीन को लाई जाती है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, नीचे दिए गए युग्म का युग्म को कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, फुलेरिन्स फ्लोरीन युक्त कार्बनिक यौगिक नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखेंगे, एथेनॉल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, यह केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को सकारात्मक रूप से प्रभावित करता है और तंत्रिका तंत्र को अधिक मजबूत बनाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस देखेंगे, आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में पराक्रम है, दो में परिवर्तन है। तो ए में है मोमबत्ती का जलना, तो मोमबत्ती का जलना तो दो होगा, भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन है। बी में विद्युत बल्ब के तंतु का चमकना, तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन थ्री, भौतिक परिवर्तन है। सी में है मैग्नीशियम तार का जलना, तो इसका राइट आंसर होगा वन, रासायनिक परिवर्तन है। और डी में है लोहे का जंग लगना, तो इसका राइट आंसर होगा आपको पाँच, संक्षारण और रासायनिक परिवर्तन। इस प्रकार राइट आंसर आप मिलाएंगे तो इसका राइट राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, एक का दो, बी का तीन, सी का वन, डी का पाँच होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, डीपीटी वैक्सीन का प्रयोग किन बीमारियों के लिए किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, डिप्थीरिया, काली खांसी और टेटनस के लिए किया जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस को देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा पोषक तत्व आमतौर पर पशु खाद में पाया जाता है और इसका उपयोग प्राकृतिक उर्वरक के रूप में किया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए नाइट्रोजन का प्रयोग उर्वरक के रूप में किया जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखेंगे। निम्नलिखित में से किसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आर्थ्रोपोडा परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचास देखेंगे। मधुतक के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ए में है यह भोजन एवं जल का संचय करता है। दो में यह जीवित एवं सरलतम ऊतक है जो विभाजकों में विभेदीकरण का परिणाम है। थ्री में यह जलीय पादपों में एरेकाइमा एरिकाइमा कहलाता है क्योंकि यह इन पादपों में वायु के प्रवाह में सहायक होता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर मिलाएंगे तो इसका ए होगा एक और दो। कहता कौन सा कथन सत्य है, तो आपका एक और दो सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। Next question, question number question number पचास है। नीचे दिए गए कथन ए और कारण आर को पढ़िए और कूट को सहायता से सही उत्तर को चुनिए। कथन ए में है सभी जीवित जीवों में अनुवांशिक पदार्थ के रूप में केवल डीएनए में पाया जाता है। कारण आर में है यह अम्लीय प्रवृत्ति का होता है एवं कोशिका में केंद्रक, माइटोकॉन्ड्रिया एवं लवकों में पाया जाता है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखेंगे। सूची वन और सूची टू दिया गया है, तो सूची वन और सूची टू में मिलाएंगे तो ए में है अवशोषी अंग, तो अवशोषी अवशेषी अंग है तो दो हो जाएगा। मानव की निमिषक झिल्ली एवं पुच्छ केशरुकाएं हैं। बी में है आपको जीवाश्म, तो जीवाश्म का चार हो जाएगा। आर्कियो पेरेट्स के अवशेष हो जाएगा। सी में है समजात अंग, तो वन हो जाएगा इसका। सील के फिलीपर एवं चमगादड़ के पंख। डी में है समवृत्ति अंग, तो इसका थ्री हो जाएगा। तितली एवं कौए के पंख। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर सी होगा। एक का दो, बी का चार, सी का वन और डी का तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर बावन है, अल्फा कैरेटिन एक प्रोटीन है जो, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, त्वचा में उपस्थित है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, लैमार्कवाद के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? ए में है इसकी दो अवधारणाएं हैं, अंगों का उपयोग एवं अनुपयोग तथा उपार्जित लक्षणों की वंशागति। थ्री में जिराफ की लंबी गर्दन अंगों में अधिक उपयोग के कारण कार्मिक अनुकूलन द्वारा जैव विकास का प्रमाण है। थ्री में है वीजमान इस वाद के प्रबलतम आलोचक थे तथा इसके प्रत्युत्तर में उन्होंने जर्म प्लाज्मा सिद्धांत दिया। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर चौवन देखेंगे, वर्णांधता एवं हीमोफीलिया किस प्रकार की अनुवांशिक बीमारी है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक्स लिंग सहलग्न अप्रभावी रोग विकार है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पचपन है, अज्ञात रुधिर वर्ग का एक व्यक्ति गंभीर रूप से दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे तुरंत रक्त आधान की जरूरत पड़ती है। अस्पताल में आसानी से उपलब्ध निम्नलिखित रुधिर वर्गों में से किस एक का रक्त आधान के रूप में आधान के लिए सुरक्षित होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर होगा option A, O R H minus होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छप्पन देखेंगे, गगनयान के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें एवं असत्य कथन का चयन करें। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, गगनयान मिशन को G S L V M K three द्वारा पृथ्वी से प्रक्षेपित किया जाएगा। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा।
Next question, question number 57 है, फोर जी एवं फाइव जी के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है फोर जी की विलंबता 200 मिली सेकेंड है, जबकि फाइव जी की विलंबता 5 मिली सेकेंड है। टू में है फोर जी अधिकतम एक गीगा पर सेकेंड डाउनलोड स्पीड प्रदान करता है, जबकि फाइव जी बीस गीगा पर सेकेंड डाउनलोड स्पीड प्रदान करता है। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अंठावन है, मंकी पॉक्स वायरस है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, वेरियोला वायरस के समान परिवार का हिस्सा है जो चेचक का कारण बनता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनसठ देखेंगे, लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर LCH के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। वन में है एलसीएच को हवा से हवा और हवा से जमीन के लिए मिसाइल हमलों के लिए विकसित किया गया है। दो में है एलसीएच हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड का उत्पाद है। उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर साठ देखेंगे, उन मिशन और क्रू मॉड्यूल के नाम क्या है जो पहली बार निजी तौर पर अंतरिक्ष में गए? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पोलारिस डॉन और ड्रैगन है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इकसठ देखेंगे। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखेंगे, निम्न कथनों पर विचार करें। एम ए वाई की प्रति इकाई आयतन में विद्यमान जलवाष्प की मात्रा को निरपेक्ष आर्द्रता कहते हैं। दो में है निरपेक्ष आर्द्रता को ग्राम प्रति किलोग्राम की इकाई में मापा जाता है। थ्री में वायु के प्रति इकाई का भार में जलवाष्प के भार को विशिष्ट आर्द्रता कहते हैं। उपरोक्त में से कितने कथन सत्य हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपको बासठ देखेंगे, नेफोस्कोप नामक यंत्र से मापा जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बादलों की दिशा एवं गति को मापा जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा।
नेफोस्कोप बादलों की ऊंचाई, दिशा और वेग को मापने का एक उपकरण है। यह एक नेफोमीटर से अलग है जो एक उपकरण है जिसका प्रयोग बादलों की मात्रा को मापने में किया जाता है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखेंगे, आपको मिलान सूची है, सूची वन और सूची टू दिया गया है, तो इसमें आपको मिलान देखना है। ए में है भूगोल का जनक, तो भूगोल का जनक कौन है? तो इसका हो जाएगा आपको ए आर हो जाएगा, ए का आर हो जाएगा, हिकेटियस है। दो में है विश्व मानचित्र का निर्माण करता, तो इसका हो जाएगा आपको दो क्यू हो जाएगा, अलेक्जी मेंडल होगा। थ्री में है भौतिक भूगोल का जनक, तो इसका हो जाएगा आपको एस हो जाएगा, पोलिडोनियम हो जाएगा। चार में है वर्तमान भूगोल का जनक, तो इसका हो जाएगा पी, अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट हो जाएगा। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर सी होगा। एक का आर, दो का क्यू, सी का एस और चार का पी होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर हम चौंसठ देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। ए में ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात में विभाजित करता है उसे प्रतिदीप्त वृत्त कहते हैं। दो में है प्रतिदीप्त वृत्त पृथ्वी के अक्ष के साथ मिलता है। सत्य कथन का चयन करें। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्त वृत्त कहते हैं। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, निम्न कथनों पर विचार करिए। ए में है इक्कीस जून को पृथ्वी की अवस्था को उत्तर आयनत कहते हैं। दो में है तेईस दिसंबर को पृथ्वी की अवस्था को दक्षिण आयनात कहते हैं। थ्री में है इक्कीस मार्च एवं तेईस सितंबर पृथ्वी की अवस्था को विषुव कहा जाता है। उपरोक्त में से कितने कथन सत्य हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो सत्य हैं। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियासठ देखेंगे। क्वेश्चन नंबर छियासठ देखेंगे, पर्वत और महादेश है, इसमें आपको मिलान करना है।
ए में है अपलेशियन पर्वत, तो अपलेशियन पर्वत यूरोप हो गया। दो में है ड्रेकन्सबर्ग पर्वत दक्षिणी अमेरिका। थ्री में अल्पस पर्वत अफ्रीका। उपयुक्त में से युग्म को सही सुमेलित है, तो इसको राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, सभी युग्म गलत सुमेलित है, क्योंकि अपलेशियन पर्वत जो है उत्तरी अमेरिका के पूर्वी भाग में है। फिर दो में है ड्रेकन्सबर्ग पर्वत, ये अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व और दक्षिण में है। थ्री में है अल्पस पर्वत, आपको ये यूरोप में है। इस प्रकार देखेंगे तो ये राइट आंसर डी होगा, क्योंकि आपका कोई भी युग्म, सभी युग्म गलत है। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः सड़सठ देखेंगे, किस महाद्वीप को द्विद्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। ए में आर्कटिक महासागर बेरिंग जलसंधि के माध्यम से प्रशांत महासागर से जुड़ा हुआ है। दो में हिंद महासागर लगभग त्रिभुजाकार है, जबकि प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही हैं। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर देखेंगे, हमारी पृथ्वी को नियंत्रित करने वाली भौतिक नियम तथा इस पर रहने वाले जीवों के मध्य संबंधों के अधिक संश्लेषित ज्ञान से उत्पन्न संकल्पना या कथन किस भूगोलवेत्ता द्वारा मानव भूगोल को परिभाषित करते हुए दिया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर होगा option B, Paul Vidal de la Blache को। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्तर देखेंगे, भूकंपीय तरंगों के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है द्वितीयक तरंग केवल ठोस माध्यम में ही विचरण कर सकती है। दो में प्राथमिक तरंग सबसे लंबा मार्ग तय करती है। थ्री में प्राथमिक तरंग को अनुदैर्ध्य तरंग जबकि द्वितीयक तरंग को अनुप्रस्थ तरंग भी कहा जाता है। और चार में है एस तरंगों की तुलना में पी तरंगों में गति 40% कम होती है। सत्य कथन का चयन करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन सी, केवल एक और तीन आपका सही होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में है पेडाल्फर व पेडोकल मिट्टी क्षेत्रीय मिट्टी के प्रकार हैं। दो में है पेडाल्फर मिट्टी में कैल्शियम की अप्राप्त प्राप्त प्राप्त होती है, जबकि पेडोकल मिट्टी में एल्युमिनियम एवं लोहे तत्व की पर्याप्तता होती है। थ्री में है लेटेराइट मिट्टी पेडोकल मिट्टी का उदाहरण है। असत्य कथन का चयन करना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो और तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर देखेंगे। क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखेंगे, निम्न कथनों पर विचार करें। ए में भारत में कुल अठारह राज्य व केंद्र शासित प्रदेश पड़ोसी देश की सीमा से जुड़ते हैं। दो में म्यांमार और भूटान से भारत के चार राज्यों की सीमा लगती है, जिसमें केवल अरुणाचल प्रदेश दोनों देशों की सीमा साझा करती है। थ्री में बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान और नेपाल से भारत के पाँच पाँच राज्य व केंद्र शासित प्रदेश की सीमा साझा होती है। उपरोक्त में से कितने कथन असत्य हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन डी, सभी कथन सत्य हैं। इस प्रकार आपको असत्य पूछा है और डी होगा सभी कथन सत्य हैं। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में पश्चिमी घाट एक वास्तविक पर्वत श्रेणी का उदाहरण है। दो में पश्चिमी घाट का विस्तार छह राज्य में है। सत्य कथन का चयन करें। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सत्य होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखेंगे। उत्तर भारत के मैदान के किस भाग को मलेरियाग्रस्त क्षेत्र भी कहते हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तराई प्रदेश को कहते हैं। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखेंगे। किस दक्षिण भारतीय नदी के अपवाह क्षेत्र को दक्षिण भारत का चावल का कटोरा की संज्ञा प्रदान की गई है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कावेरी नदी को आपको दक्षिण भारत का चावल का कटोरा की संज्ञा प्रदान की गई। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में है सन 1813 ईस्वी में general committee of public instruction का गठन किया गया, जिसकी जिम्मेदारी शिक्षा के लिए एक लाख रुपये देने की थी। दो में है general committee of public instruction एक दस सदस्यीय कमेटी थी जिसके अध्यक्ष लॉर्ड मेकाले थे। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर देखेंगे। भारतीय संविधान निर्मात्री सभा के अंतर्गत गठित प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य शामिल किए गए थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सात सदस्य को शामिल किए गए थे। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व भारतीय संविधान में कनाडा के संविधान से प्रेरित होकर नहीं लिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, समवर्ती सूची की व्यवस्था आपको नहीं लिया गया है। तो समवर्ती सूची की व्यवस्था जो है आपको अनेकों संविधान से प्रेरित होकर लिया गया। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनासी है, समान कार्य के लिए समान वेतन भारतीय संविधान में सुनिश्चित किया गया है। एक, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का अंग है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अस्सी है, भारतीय वरीयता क्रम प्रोटोकॉल के अनुसार निम्नलिखित संवैधानिक पदाधिकारियों में सबसे पहले किस किसे वरीयता प्रदान की जाएगी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, भूतपूर्व राष्ट्रपति को प्रदान की जाएगी। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 81 है, सूची वन में संवैधानिक प्रावधान, सूची टू में संबंधित अनुच्छेद को सुमेलित कीजिए तथा सूचियों को दिए गए कूट को सहायता से उत्तर को चुनना है। तो आपको ए में है अल्पसंख्यक की भाषा और संरक्षण, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन अनुच्छेद उनतीस चार हो जाएगा। बी में धार्मिक मामलों के प्रबंध की स्वतंत्रता, तो इसका हो जाएगा तीन अनुच्छेद छब्बीस। सी में है शिक्षा के मूल अधिकार, तो इसका राइट हो जाएगा आपको दो अनुच्छेद इक्कीस वन। डी में है उपाधियों का अंत, तो इसका राइट हो जाएगा वन अनुच्छेद अट्ठारह।
इस प्रकार इसको मिलाएंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक का चार, बी का तीन, सी का दो, डी का वन होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 82 है, रिक्त स्थान की पूर्ति विकल्प में दिए गए उचित शब्द के आधार पर कीजिए। लोक लेखा समिति को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, लोकसभा अध्यक्ष। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 83 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ए में भारतीय संविधान के लागू होते समय चौवालीस चौदह भाषाओं को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया गया था। दो में वर्तमान में आठवीं अनुसूची में कुल बाईस भाषाओं को शामिल किया गया है। उपरोक्त कथन कौन सही है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरासी देखेंगे, अल्पसंख्यक आयोग है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एक संविधिक निकाय है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। क्वेश्चन नंबर 85 है, निम्नलिखित भारतीय न्यायमूर्तियों के नाम पर विचार कीजिए। ए है आपको, ए में है एच जे कानिया, थ्री दो में है जे एस वर्मा, थ्री में है नागेंद्र सिंह, फोर में है दलवीर भंडारी, पी में पी एन भगवती, सिक्स में है वाई बी चंद्रचूड़। उपरोक्त में से कितने न्यायमूर्ति अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायमूर्ति के रूप में निर्वाचित किए गए? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन दो। इस प्रकार राइट आंसर आपका दो होगा। वर्तमान समय में कुल चार भारतीय न्यायमूर्ति अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के लिए निर्वाचित किए गए हैं। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छियासी देखेंगे, राष्ट्रीय आय के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है, किसी भी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं का मूल्य राष्ट्रीय आय कहलाता है। दो में अमर्त्य सेन को राष्ट्रीय आय लेखांकन का जन्मदाता माना जाता है। थ्री में है, वर्ष उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष doctor R doctor R Gadgil थे। उपरोक्त में से कितने कथन सत्य हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक कथन सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा।
Next question, question number 87 है, भारतीय खाद्य निगम की भूमिका और पुनर्गठन हेतु किसकी अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया था? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, शांता कुमार। भारत सरकार ने अगस्त 2024 में भारतीय खाद्य निगम एफसीआई की पुनर्विनिकरण हेतु एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया गया। शांता कुमार इसके अध्यक्ष बनाए गए थे। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 देखेंगे, भारत में नियोजन को किस सूची का विषय बनाया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, समवर्ती सूची का विषय बनाया गया है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 89 देखेंगे, निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है अनवरत योजना का प्रतिपादन गुन्नार मिडर द्वारा किया गया था। दो में है प्रथम पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, जबकि चतुर्थ पंचवर्षीय योजना डी आर गाडगिल मॉडल पर आधारित थी। उपरोक्त में से कौन सा कथन सत्य है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक आपका सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 90 देखेंगे, ऐसी बेरोजगारी जिसमें श्रमिक काम करने के लिए तैयार होता है तथा उसमें काम करने की आवश्यक योग्यता भी होती है, परंतु उसे काम नहीं मिलता है, वह पूरे समय के लिए बेकार रहता है, कहलाती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, खुली बेरोजगारी कहलाता है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 91 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 91 देखेंगे, ए में है गुलाबी क्रांति। आपको गुलाबी क्रांति किसे है? तो प्याज उत्पादन से है। दो में है रजत क्रांति, तो रजत क्रांति किसे है? तो आपको अंडा कुक्कुट उत्पादन से संबंधित है। और थ्री में है हरित क्रांति, हरित या सोना क्रांति, ये आपको बाँस उत्पादन। कौन सा युग्म गलत पूछ रहा है इसमें? तो आपको गलत पूछ रहा है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, केवल तीन आपका। हरित सोना क्रांति मसाला, ये आपका गलत होगा क्योंकि हरित सोना जो है आपको बाँस से है, बाँस उत्पादन से है। इस प्रकार ये आपका गलत होगा, ये युग्म कौन गलत है, इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 92 देखेंगे, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, उन्नीस सौ बिरासी में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना की गई थी। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 93 देखेंगे, यदि राजस्व व्यय में से पूंजीगत परिसंपत्तियों के लिए दिए गए अनुदान को घटा दिया जाए, उसके बाद राजस्व प्राप्तियों को घटाया जाए तो प्राप्त होगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, प्रभावी राजस्व घाटा होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, विषय विषम चुने। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, सेवा कर आपको विषम है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखेंगे, निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है वैधानिक तरलता अनुपात में वृद्धि से अर्थव्यवस्था में समग्र मांग की कमी आएगी। दो में है रेपो दर में कमी करने से वस्तुओं एवं सेवाओं की कीमतों में वृद्धि होगी। सत्य कथन का चयन करना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपको छियानवे है, प्रारंभिक पाषाण युग के स्थानों की खोज की गई है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पैसरा में किया गया है। इस प्रकार राइट आंसर आपको बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन संतानवे है, बिहार के निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाषाण नवपाषाण संस्कृतियां पाई गई हैं? तो इसमें आपको मिलान करना है। तो ए में है चेचर, दो चेचर वैशाली में है, दो में है सोनुवार रोहतास में है, थ्री में है मनेर पटना, फोर में है तारडीह बोध गया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक दो और तीन और चार सभी में पाएगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, बिहार में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले पंच चिन्हित सिक्के किससे बने थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, चांदी के बने थे। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, पंचोभा ताम्रपत्र शिलालेख किसका है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी समग समग्रागुप्त का, समग्र मांग। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा, समग्र मांग गुप्त का। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है, गया जिले के अपसद शिलालेख, गया जिले के अफसर शिलालेख से जानकारी मिलती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गुप्तोत्तर वंश का जानकारी मिलती है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर 101 देखेंगे, 2011 की जनगणना के अनुसार शहरीकरण के बढ़ते स्तर के अनुसार बिहार के निम्नलिखित जिलों का सही क्रम चुने। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए नालंदा, मुंगेर और पटना होगा। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 102 देखेंगे, बिहार में पंचायत निकायों में महिलाओं को 50% आरक्षण किस वर्ष प्रदान किया गया? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 2006 में प्रदान किया गया। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103 है, बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में जिलों की संख्या सबसे अधिक है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन बी उत्तरी पश्चिमी उत्तर पश्चिम में। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 104 है, निम्नलिखित में से जनजातीय और जिले में जिला का कौन सा युग्म सही नहीं है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मुंडा जमुई आपका सही नहीं है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 105 है, बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में पीडमाट दलदली मिट्टी पाई जाती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पश्चिमी चंपारण। पीडमॉट दलदली मिट्टी पाई जाती है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106 है, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार बिहार सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी स्थित मूल्य पर कितने प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए दस दस दशमलव छः प्रतिशत बढ़ने का अनुमान है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107 है, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार बिहार का राजकोषीय घाटा जीएसडीपी का कितना प्रतिशत है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी छः दशमलव जीरो प्रतिशत है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा।
बिहार का राजकोषीय घाटा चौवालीस हज़ार आठ सौ तेईस करोड़ रुपया है, जो उसके G D G S D P का छः दशमलव जीरो प्रतिशत है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108 देखेंगे। आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार बिहार के फसल और जिलों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में रोहतास में चावल उत्पादकता सबसे अधिक है। दो में है मधुबनी में गेहूं की उत्पादकता सबसे कम है। थ्री में है जमुई में चावल की उत्पादकता सबसे कम है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक आपका सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 109 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में बिहार का पहला चीनी उद्योग 1908 में मढ़ौरा में स्थापित किया गया था। दो में आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार बिहार में केवल 13 चालू चीनी मिलें हैं। थ्री में आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार बिहार में चीनी का उत्पादन बासठ दशमलव सात चार लाख क्विंटल हुआ है। उपयुक्त में से कितने कथन सत्य हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर एक सत्य है। कहता है कितने कथन सत्य है, तो एक है। एक में आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार बिहार में चीनी उत्पादन बासठ दशमलव सात चार लाख क्विंटल हुआ था, ये आपका सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर आपका एक पूछा है तो थ्री सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 110 देखेंगे। आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है, तो इसमें मिलान करना। ए में है fertiliser corporation of India limited, तो इसका हो जाएगा आपको बरौनी। बी में है रेलवे इलेक्ट्रिक इंजन कारखाना, इसका हो जाएगा वन मधेपुरा। सी में है रेल व्हीकल फैक्ट्री, तो इसका हो जाएगा थ्री बेला सा, सारण में। डी में है भारत वैगन एवं इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड, तो इसका हो जाएगा मोकामा। इस प्रकार इसका राइट आंसर आपका ए होगा। एक का चार, बी का वन, सी का तीन, डी का दो होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर 111 देखेंगे, मेनका मल्लिक को किस कार्य के लिए वर्ष 2023 का साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, उपन्यास नीलकंठ का नेपाली से मैथिली में अनुवाद करने के लिए प्रदान किया जाएगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। मेनका मल्लिक को नेपाली उपन्यास नीलकंठ में मैथिली अनुवाद के लिए वर्ष 2023 का साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार दिया जाएगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 112 है, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2023 के अनुसार कौन सा शहर पीएम 2.5 में दुनिया का सबसे प्रदूषित क्षेत्र बन गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, बेगूसराय बन गया है। स्विस संगठन आई ए के अनुसार आपको वो विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2023 के अनुसार बिहार विश्व बेगूसराय पीएम 2.5 में दुनिया का सबसे प्रदूषित क्षेत्र बन गया। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113 देखेंगे, हाजीपुर में निर्मित भगवान शिव की एक सौ सड़सठ फीट पर ऊंची प्रतिमा का नाम क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, श्री द्वारिका कैलाश धाम है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 114 देखेंगे, बिहार के किस अस्पताल ने आधुनिक फेमेटो लेजर मशीन का उपयोग करके जटिल मोतियाबिंद सर्जरी शुरू की है? इसका राइट आंसर होगा option C, IGIMS Patna ने शुरू किया। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 115 है, डेस्टिनेशन बिहार एक्सपो 2024 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ये में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना स्थित बिहार संग्रहालय में इसका उद्घाटन किया। दो में इसका आयोजन बिहार उद्योग संघ और Confederation of Real Estate Estate Developers Association of the India द्वारा किया गया। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 116 है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ये में है बिहार में चलाया जा रहा मिशन दक्ष अभियान दिव्यांग दिव्यांगजनों को कौशल प्रदान करने से संबंधित है। दो में हाल ही में भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण द्वारा गंडक नदी को जलमार्ग अंठावन घोषित किया गया है। उपरोक्त में से कौन सा कथन गलत है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही है। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117 है, आईपीएल 2024 में विजय कोलकाता नाइट राइडर्स के सदस्य साकिब हुसैन बिहार के किस जिले से हैं? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, गोपालगंज जिले से हैं। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118 है, यूनेस्को ने किस शहर को भारत का पहला सिटी ऑफ लिटरेचर साहित्य शहर घोषित किया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कोझिकोड को घोषित किया है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 119 देखेंगे, आपको इसमें मिलान करना है। सूची वन और सूची टू दिया गया है। सूची वन में महोत्सव है, सूची टू में राज्य है। तो इसमें देखा देखना है, ए में है बहदीन खलम महोत्सव, बहदीन खलम महोत्सव तो आपको ए हो जाएगा दो मेघालय में। बी में है लोकटे महोत्सव, तो लोकटे महोत्सव हो जाएगा आपको अरुणाचल प्रदेश में, थ्री हो जाएगा। सी में है फुलदेव महोत्सव, तो फुलदेव महोत्सव हो जाएगा आपको उत्तराखंड में, चार होगा। डी में है नुआखाई महोत्सव, तो वन हो जाएगा उड़ीसा में। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको सी, एक का दो, बी का तीन, सी का चार, डी का वन होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 120 है, भारत ने किस वर्ष तक परमाणु ऊर्जा क्षमता को एक लाख मेगावाट तक बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, 2047 तक एक लाख मेगावाट बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 121 है, तैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में है तीन ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की मेजबानी करने वाला पेरिस पहला देश है। दो में इसका थीम गेम विद ओपन था। तीसरा में समापन समारोह में भारत का ध्वजवाहक मनु भाकर तथा नीरज चोपड़ा थे। फोर में अभिनव बिंद्रा को आईओसी से प्रतिष्ठित ओलंपिक ऑर्डर पुरस्कार प्राप्त हुआ। उपरोक्त में से कौन सा कथन आपका सत्य है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन केवल एक आपका सत्य है, सत्य है। 26 जुलाई से 11 अगस्त 2024 के मध्य फ्रांस में तैंतीसवें ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल का आयोजन किया गया था। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122 देखेंगे। अठारहवीं लोकसभा चुनाव के साथ निम्न में से किन राज्यों में चुनाव संपन्न हुए? आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना, अरुणाचल प्रदेश, फाइव में नागालैंड, सिक्स में है सिक्किम। इसको कूट के द्वारा चुनना है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, केवल एक, दो, चार और छः होगा। आपको आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम में आपको हुआ था आंध्र प्रदेश, दो में उड़ीसा और अरुणाचल प्रदेश, सिक्स में सिक्किम में आपको अठारहवीं लोकसभा चुनाव के साथ ही राज्यों का भी चुनाव संपन्न हुआ था। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस है, आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार भारत में विद्युत उत्पादन के स्रोत को उत्पादन क्षमता के आधार पर बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करें। ए में सौर ऊर्जा, दो में कोयला, थ्री में बड़ी हाइड्रो, फोर में है गैस, फाइव में है पवन। इसका मिलान करेंगे तो इसका राइट आंसर सी होगा, चार पाँच तीन दो एक होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। सबसे पहले कोयला होगा, उसके बाद सौर ऊर्जा होगा, फिर बड़ी हाइड्रो होगा, फिर पवन होगा, उसके बाद गैस होगा। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मिलेंगे, क्वेश्चन नंबर 124 देखेंगे। पीएम जनमन योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में है, इसका उद्देश्य विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह पी वी टी जी की सामाजिक आर्थिक स्थितियों में सुधार करना है। दो में इसे 15 नवंबर 2023 को प्रारंभ किया गया। थ्री में है, यह योजना नौ मंत्रालय से संबंधित है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्य कथन को चुनना है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, एक दो और तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125 है, भारत सरकार के आगामी लक्ष्यों के संबंध में मिलान करें। आपको सूची वन और सूची टू दिया गया है, इसमें आपको मिलान करना है। तो ए में है भारत को टीबी मुक्त देश बनाना कब तक है, तो आपको दो होगा पच्चीस तक है। बी में है 500 गीगावाट सौर ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है, तो 2030 तक रखा गया है। सी में है चंद्रयान चार लॉन्च करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है, तो ये रखा गया है आपको 28 तक रखा गया है। डी में हाइड्रोफ्लोरोकार्बन एच सी एफ के उपयोग को 80% तक सीमित करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है, तो आपको सैंतालीस तक रखा गया है, बीस सौ सैंतालीस तक रखा गया है। इस प्रकार आप मिलाएंगे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राइट आंसर होगा बी, एक का दो, बी का चार, सी का तीन और डी का पाँच होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126 देखेंगे। मैत्री सैन्य अभ्यास के छत्तरवें संस्करण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एक में यह भारत तथा बांग्लादेश के बीच थल सेना अभ्यास है। दो में इसका आयोजन भारत में किया गया। सत्य कथन का चयन करें। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ना तो एक और ना ही दो। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127 देखेंगे। हाल ही में खुजरी गुड़ को जीआई टैग प्रदान किया गया। खुजरी गुड़ का संबंध किस राज्य से है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उड़ीसा से है। इस प्रकार राइट आंसर आपका डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128 है। देश के पहले स्वदेशी हरित हाइड्रोजन ईंधन सेल अंतर्देशीय जलमार्ग पोत का शुभारंभ कहाँ किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तमिलनाडु में किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तमिलनाडु के थूथुकुडी में हरित नौका पहल के तहत देश के पहले स्वदेशी हरित हाइड्रोजन ईंधन सेल का शुभारंभ किया। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129 है। संपूर्णता अभियान नामक कार्यक्रम की शुरुआत निम्न में से किसके द्वारा की गई है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, नीति आयोग द्वारा की गई है। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा, डी होगा। नीति आयोग द्वारा हाल ही में संपूर्णता अभियान नामक कार्यक्रम शुरू किया गया। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130 है। मुख्यमंत्री मांझी लाड़की बहिन योजना का संबंध किस राज्य से है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, महाराष्ट्र से है। मुख्यमंत्री मांझी लाड़की बहिन योजना महाराष्ट्र सरकार द्वारा शुरू किया गया है, जो 21 से 60 वर्ष की आयु की सभी महिलाओं के प्रति माह पंद्रह सौ रुपये वित्तीय सहायता दी जाएगी। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131 है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ए में है मझगांव डॉक लिमिटेड एमडीएल केंद्रीय रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत नौसैनिक शिपयार्ड निर्माता है। दो में है एमडीएल एकमात्र जहाज निर्माण यार्ड है जो भारतीय नौसेना के लिए पनडुब्बी का निर्माण करती है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आपको एक और दो दोनों सत्य। इस प्रकार राइट आंसर आपका सी होगा।
मंझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड की स्थापना 250वीं वर्षगांठ के अवसर पर रक्षा सचिव गिरधर अरमाने द्वारा 250 रुपये का स्मारक सिक्का जारी किया गया है। इस प्रकार ए राइट हो, होगा, सी एक और दो दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132 है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा सैनिटरी पैड के लिए खातों में नगद सहायता राशि भेजने वाला पहला राज्य बन गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश बन गया। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 133 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 133 है, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष यूएनएफपीए द्वारा हाल ही में विश्व जनसंख्या स्थिति 2024 रिपोर्ट पेश किया गया। इस आधार पर निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है भारत एक सौ चौवालीस दशमलव एक सात करोड़ की आबादी के साथ वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक आबादी वाला देश है। दो में है भारत की कुल जनसंख्या का लगभग चौंतीस प्रतिशत जीरो से चौदह आयु वर्ग में है। थ्री में इस रिपोर्ट में भारत की जनसंख्या सतहत्तर वर्षों में दुगनी होने का अनुमान व्यक्त किया गया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, एक और तीन आपका सत्य है। इस प्रकार राइट आंसर सी होगा। क्वेश्चन नंबर 134 है, international labour organisation I L O I L O और इंस्टीट्यूट ह्यूमन डेवलपमेंट IHD द्वारा हाल ही में भारत रोजगार रिपोर्ट प्रकाशित किया गया है। इस रिपोर्ट के आधार पर निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है 2022 में बेरोजगारी आबादी में रोज बेरोजगार युवाओं की हिस्सेदारी सत्तर दशमलव नौ प्रतिशत है। दो में शिक्षित बेरोजगारी युवाओं में महिलाओं छिहत्तर दशमलव सात प्रतिशत और पुरुष में बासठ दशमलव दो प्रतिशत है। तो इसको आप इसमें सत्य कथन को चुनना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केवल दो आपका सत्य होगा। इस प्रकार राइट आंसर आपका बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135 है, बिहार के गांधी नीतीश कुमार पुस्तक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, अशोक चौधरी और संभावी चौधरी है। बिहार के गांधी नीतीश कुमार की पुस्तक का लेखक होंगे अशोक चौधरी और संभावी चौधरी। इस प्रकार राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136 है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के थीम है। इसका राइट आंसर होगा option A, we part of the plan. इस प्रकार राइट आंसर ए होगा।
अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ई होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई तैयारी सूचकांक 2024 के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। एक में है इसे विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। दो में इस सूचकांक में प्रथम स्थान सिंगापुर है। थ्री में इस सूचकांक में भारत का रैंक बहत्तर है। उपरोक्त में से कितने कथन असत्य कथन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक असत्य है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई तैयारी सूचकांक 2024 अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा जारी किया जाता है। इस सूचकांक में प्रथम स्थान सिंगापुर है, वही भारत का रैंक बहत्तर है। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस है, कॉप तीस संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2025 का आयोजन कहाँ होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ब्राजील में होगा। इस प्रकार राइट आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचालीस है, 26 जनवरी 2024 को मनाए गए पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। ए एक में है थीम विकसित भारत और भारत का लोकतंत्र की मृतिका। दो में मुख्य अतिथि फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन। थ्री में सर्वश्रेष्ठ झांकी भारत लोकतंत्र की जननी विषय पर आधारित संस्कृति मंत्रालय का। फोर में राज्य के सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार उत्तर प्रदेश। उपयुक्त में से सत्य कथन का चयन करना है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक, दो और तीन होगा। इस प्रकार राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 140 है, निम्न कथनों पर विचार करें। ए में है प्रसिद्ध लेखिका और परोपकारी सुधा मूर्ति को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए नामित किया गया। दो में वर्ष 2024 में सुधा मूर्ति को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। सत्य कथन का चयन करें। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, केवल एक सत्य है। प्रसिद्ध लेखिका और परोपकारी सुधा मूर्ति को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर भारत के राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के लिए नामित किया गया है। वर्ष 2023 में सुधा मूर्ति को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। इस प्रकार राइट आंसर आपका ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर आपको 141 है। आपको यहाँ से मैथ और रीजनिंग शुरुआत होता है, इसे आप स्वयं बना लें। साथ ही मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो देखिए 141 को आंसर बताया जाता है, आप इसे बना लेंगे। एक, एक सौ इकतालीस का राइट आंसर होगा सी, तीन सौ छियानवे रुपया। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस क्वेश्चन नंबर है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पाँच बजकर साढ़े सत्ताईस मिनट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 143 है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 18। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 144 है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी उनचालीस बटे चार। क्वेश्चन नंबर 145 है, इसका राइट आंसर देखेंगे आपको डी जीरो। क्वेश्चन नंबर 146 है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 140। क्वेश्चन नंबर 147 देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए 3 किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 148 है, इसका राइट आंसर देखेंगे तो हो जाएगा ऑप्शन सी 6.43 प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 149 देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। और क्वेश्चन नंबर 150 देखेंगे, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। इस प्रकार आपका set number Eduteria set practice का अंतिम प्रहार का बुक्स का सेट नंबर 2 यहीं पर समाप्त होता है। साथ ही आपको कुछ ही देर में सेट प्रैक्टिस 3 आएगा। साथ ही मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलते हैं। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय।